हलो गाईश आज हम फिक से आगे टिक टॉक के वाइरल वीडियो का टूटोरियल ही कर जैसा कि वीडियो देख सकते हैं कृष्णा ने वीडियो बनाया है जो टिक टॉक पे काफी जादा तेंड में आ चुका है इस वीडियो पे 4-5 गंदे के अंदर में 5 million views कर चुका है वैदि अब इस तरह के वीडियो बनाते हैं तो आपके वीडियो पे काफी जादा like change views आ सकते हैं इस तरह के वीडियो बनाने के लिए आपको करना क्या है सबसे पहले वीडियो का description मेंने गिरीने screen और काइन master application का link दे चुगा हूँ simple आपको download कर लेना है download करने का बाद video का description में मैंने एक sound link दे चुगा हूँ simple आपको link पे click करना है click करने का आपको टिक टॉक application आपको इस तरह से open हो जाएंगे इसके बाद चलते हैं मौयल के home screen पे लेकिन आपके बढ़ने से पहले भाई का भी नाम जान लिजे मेरा नाम है सैलेंडर आप देखेंगे टेकनिकल सैलेंडर यूट्यूब चाइनल चाइनल पे पहली बार है चाइनल को सब्सक्राइब कर कि आने बाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे बहले मिले तो फाइनली हम आच चुके हैं मौयल के home screen पे इसके बाद हमें टिक टॉक आप्लिकेशन को open करना है open करने के बाद वीडियो के description मैंने एक वीडियो का लिंक दे चुका हूँ तो simple आपको link पे क्लिक करना है तो मैंने उस वीडियो के like करके रख रखा हूँ simple जैसे ही आप उस वीडियो पे click करेंगे तो आपका वीडियो कुछ इस तरह से देहने को को मिल जाएंगे तो जैसा कि आप देख सकते आपके सामने कुछ इस तरह के वीडियो देखने को मिल जा रहे हैं तो आपको सिम इसी परकार का वीडियो बनाना है तो आपको करना क्या है सिम्पल आपको एक option यहाँ पर मिल जाता इस option पर select करना है Select करने के बाद use this sound के वो select कर लेना है तो मैंने use this sound के सलेक्ट कर लिया हूँ Select करने के बाद आपको सिम्पल करना क्या है यहाँ पर एक option बिल जाता timer का timer पर select करना है और यहाँ पर आपको 3 seconds को select कर लेना है तो इस से पहले मैं इस mobile phone को stand में feed करता हूँ इसके बाद simple आपको करना क्या है timer page select करना है तो मैं यहाँ पर timer page select कर लेता हूँ select करने के बाद simple आपको start पे किलिक कर देना है तो मैं आपको start पे किलिक कर देता हूँ आपको next पे किलिक कर देना है next पे किलिक करने के बाद simple आपको करना क्या है यहां पर आप देख सकते हैं आपका publish select है simple इस पर click करेंगे इसे आपको private में select कर लेना है इसके बाद इस वीडियो को post कर देना है और finally हमारा वीडियो upload होना start हो चुका है तो आप देख सकते हैं यहां पर हमारा net पर depend करता है आपका कितना speed है यहां पर हमें एक से दो मिनट बेट करना होगा तक चैनल को subscribe नहीं किये तो subscribe कर लिजे साथे साथ वेल आइकन दावा लिजे ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले हमारा वीडियो finally upload हो चुका है upload होने कबाद simple me पर click करना है किलिक करने के बाद आपका profile यहां पर open हो जाएगे आप देख सेक्थे दो वीडियो आपने private में upload किये थे यहां पर आपको वीडियो सोग कर देगा इसके बाद simple आपको करना कि 3.0 पर click करना है और यहां पर save वीडियो पर click कर देना है तो यह वीडियो आपको download होने कबाद gallery में save हो जाएंगे इसके बाद आपको काइनवास्टर application को open करना है तो चलते हम काइनवास्टर application की ओर तो हम finally काइनवास्टर application open कर चुका हूँ open करने कबाद plus का icon पर click करना है 9 into 16 कर issue select कर लेना है select करने कवाद media प्याना है background पे click करना है और यहाँ पर आपको black background select कर लेना है इस background पे click करना है और इसे आपको 10-15 second तक कर देना है layer प्याना है, media प्याना है वीडियो के description में मैंने एक वीडियो का link दे चुका हूँ simple आपको वीडियो को select कर लेना है सेलेक्ट करने को बाद इसकीन पे क्लिक करेंगे और इसे आपको फोले स्कीन में कर देना है वीडियो क्लियर पे क्लिक करेंगे लास्ट पॉइंट पे आना है और एक्स्ट्रा पार्ट को ट्रिम टूर राइट कर देना है वीडियो क्लेर पे क्लिक करेंगे और इसके आप आपको करना क्या है क्रोमा की पे आना है और क्रोमा की को इनेवल कर देना है और इसे आपको कुछ इस तरह से अरजेस्ट कर देना है अब आपका वीडियो देख सकते हैं कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएंगे इसके बाद आपको करना क्या यह starting point पे आना है layer पे आना है media पे आना है और आपने जो वीडियो सूट किये थे TikTok application से उस वीडियो को select कर लेना है जो वीडियो मैंने डाउनलोड किया था वीडियो को मैंने यहाँ page select कर लिया हूँ select करने के बाद screen पे click करेंगे इसके बाद full screen एक कर देंगे वीडियो clear पे click करेंगे और save to back कर देना है अब आपका वीडियो देख सकते हैं जब play करकर देखेंगे तो आपका वीडियो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएंगे आपको इसमें किसी भी परकार का वीडियो को Edit नहीं करना है इसके बाद आप देख सेकते इस वीडियो में भी और इस वीडियो में दोनों वीडियो में आपको Sound के दिसक्रेप्षन मैंने एक वीडियो का भी लिंक दे चुका हूँ सिंपल आपको बीजी वीडियो के स्टाउंड पर आपको वीडियो को अपलोड कर देना है